वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं महत्वपूर्ण सरकारी योजनाएँ और इसके अंतर्गत हम मिशंस भी देखेंगे, जो गवर्नमेंट के मिशन चलते रहते हैं, कार्यक्रम चलते रहते हैं, सबको कवर करेंगे। ये शॉर्ट वीडियो के फॉर्म में रहेगा, जैसे कि हम कमिटीज़ पढ़ रहे हैं, डेली चार से पाँच कमिटीज़ पढ़ते हैं, उसी प्रकार से हम डेली चार से पाँच योजनाएँ भी पढ़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम योजना का नाम देखेंगे, योजना को कब प्रारंभ किया गया ये देखेंगे, किस मंत्रालय से संबंधित है, उसका उद्देश्य क्या है, संबंधित क्षेत्र क्या है और उससे संबंधित जानकारी। तो एक एक करके सब कुछ कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा, पूरा वीडियो ध्यान से देखें, वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे पहले हम बात करेंगे अटल भाषांतर योजना की। महत्वपूर्ण योजना है, हालाँकि पुरानी योजना है लेकिन एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है क्योंकि अभी भी कार्यरत है। अटल भाषांतर योजना दिसंबर 2018 में प्रारंभ की गई। ये जो है ये विदेश मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? इस योजना का उद्देश्य था कि इसके तहत जो प्रत्येक चयनित उम्मीदवार है उसको विदेश में, फॉरेन में प्रतिष्ठित भाषा स्कूलों में सरकारी खर्चे पर विदेशी भाषा में प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। तो भाषांतर योजना यानी कि भाषा का अंतर जो है उसको मिटाना, तो कोई विदेशी भाषा का प्रशिक्षण प्रदान करना और इसमें जो पूरा खर्चा है वो करेगा विदेश मंत्रालय, यानी कि सरकार करेगी खर्चा। ठीक है, तो बच्चों को इस योजना के तहत भेजा जाएगा विदेश में कोई विदेशी भाषा का प्रशिक्षण देने के लिए। तो ये इस योजना का उद्देश्य था। अब ये योजना है भाषा प्रशिक्षण से संबंधित, भाषा का प्रशिक्षण देना है। योजना के तहत कौन-कौन सी भाषाएँ सिखाए जाने का था? अरबी, चीनी, फ्रांसीसी, जापानी, रूसी, स्पेनिश से हिंदी भाषा में अनुवाद हेतु भाषा विशेषज्ञ दुभाषियों के एक समूह को तैयार किया जाएगा। ठीक है, तो ये सभी जो भाषाएँ हैं इनसे हिंदी में रूपांतरण किया जाए, अनुवाद किया जाए। जैसे कि अगर आप अंग्रेजी का रूपांतरण या अंग्रेजी का अनुवाद हिंदी में करेंगे तो इसके लिए आवश्यक है कि आपको अंग्रेजी भाषा भी बहुत अच्छी आनी चाहिए और हिंदी भाषा का भी आपको ज्ञान अच्छा खासा हो। इसलिए ही जब दोनों ही भाषाओं का ज्ञान जिसको अच्छा होता है वही अनुवाद कर सकता है। तो अरबी भाषा, चीनी भाषा, फ्रांसीसी, जापानी, रूसी या फिर स्पेनिश ये सिखाई जानी थी। क्लियर है? तो भाषांतर योजना भाषा के प्रशिक्षण से संबंधित है। इसके बाद है संपन्न योजना। संपन्न योजना को प्रारंभ किया गया 29 दिसंबर 2018 में। 29 दिसंबर को ये प्रारंभ की गई थी और वाराणसी में नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया या इसको प्रारंभ किया गया। ये जो संबंधित है ये दूरसंचार मंत्रालय से संबंधित है संपन्न योजना। इसका उद्देश्य है दूरसंचार विभाग के पेंशन धारकों के पेंशन के समयबद्ध संवितरण में मदद करना। तो जो दूरसंचार विभाग है उसके जो पेंशन धारक है उनको समय पर पेंशन मिल सके, ये इसका उद्देश्य था। दूरसंचार विभाग के पेंशनरों से ये संबंधित है। इस योजना को लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने एक एक आधिकारिक पीएम संपन्न योजना पोर्टल लॉन्च किया। तो ये एक पोर्टल भी लॉन्च किया गया था, पीएम संपन्न स्कीम पोर्टल।
और ये इसका जो है इसकी वेबसाइट समझ सकते हैं आप, dot pension D O T pension dot G O V dot in, ये इसकी वेबसाइट। तो ये पोर्टल लॉन्च किया इन्होंने। संपन्न योजना, आप याद रखें संपन्न योजना का संबंध किससे है? पेंशन से संबंधित है और वो भी दूरसंचार विभाग के। फिर अगली है आयुष्मान भारत राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण योजना, सबसे ज़्यादा चर्चा में रहती है ये योजना, इसलिए ये कभी भी किसी भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। इसको डेट सहित याद रखना है, 21 मार्च 2018। 21 मार्च 2018 को ये प्रारंभ की गई। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने इसको प्रारंभ किया। स्वास्थ्य योजना है तो स्वास्थ्य मंत्रालय ही करेगा। अब इस योजना का उद्देश्य क्या है? योजना के तहत दस दशमलव सात चार करोड़ ग्रामीण और शहरी परिवारों को, लगभग 50 करोड़ व्यक्तियों को, यानी भारतीय आबादी का 40% हिस्सा जो है उनको द्वितीय और तृतीय स्तर की चिकित्सा के लिए 5 लाख रुपए का वार्षिक तक का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा। तो ये स्वास्थ्य बीमा से संबंधित है, 5 लाख तक का स्वास्थ्य बीमा इसमें मिलता है। और इसका संबंध किससे है? स्वास्थ्य बीमा से है या फिर चिकित्सा से है। अब इससे संबंधित और जानकारी देखते हैं। ये जो योजना है, इस योजना के तहत कौन इसमें भागीदार बनेगा, इसका लाभ किसको मिलेगा? तो ऐसे परिवार जो अनुसूचित जाति जनजाति के हों या फिर जिनके परिवार में कोई 16 से उनसठ, 59 वर्ष तक का आयु का पुरुष ना हो या फिर सभी सदस्य दिव्यांग हो, वह परिवार भूमिहीन हो, वह मैला ढोने का कार्य करता हो या फिर बंधुआ मजदूरी से मुक्त हुआ हो आदि योजना के पात्र रहेंगे। यह योजना सभी सूचीबद्ध सरकारी निजी अस्पतालों में प्रभावी रहेगी, तो आप किसी भी अस्पताल से अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। 15 अक्टूबर 2019 तक आयुष्मान भारत योजना से 50 लाख से अधिक लोगों को मुफ्त इलाज का लाभ मिला है और यह विश्व का सबसे बड़ा सरकारी वित्त पोषित स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम है। ठीक है, तो याद रखना, इसकी डेट जरूर याद रखिए, 21 मार्च 2018 को इसको प्रारंभ किया गया था। इसका संबंध बीमा से है और इसमें बीमा की जो लिमिट है वो कितनी है? 5 लाख रुपए वार्षिक बीमा। ठीक है, ये इसमें दिया जाना है, इतना एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद अगली योजना है गंगा ग्राम योजना। गंगा ग्राम योजना जो है ये 23 दिसंबर 2017 को शुरू की गई थी। नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित गंगा ग्राम स्वच्छता सम्मेलन में इसका प्रारंभ किया गया था। इसका संबंध है पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय से। अब गंगा का संबंध किससे है? पानी से है, और पानी पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के अंतर्गत ही आएगा। इस कार्यक्रम का उद्देश्य है गंगा नदी के तट पर स्थित जो गांव है इनमें संपूर्ण स्वच्छता का अनुपालन कर सकें, तो ये इसका उद्देश्य हो जाएगा। अब इसका संबंध किससे है? गांव की स्वच्छता से संबंध हो गया इसका। इस योजना से संबंधित जानकारी देखते हैं। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट जो ये है, यह परियोजना नमामि गंगे के अंतर्गत जो है प्रारंभ की गई थी। नमामि गंगे कार्यक्रम जो चलता है इसके अंतर्गत इसको प्रारंभ किया गया था। स्वच्छ भारत मिशन के लिए पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय नोडल एजेंसी के रूप में कार्य कर रहा है। इस योजना के तहत गंगा के किनारे स्थित 4470 गांवों का स्वच्छता आधारित एकीकृत विकास किया जाएगा, जिसमें एक हज़ार छह सौ चौहत्तर गाँव में शौचालयों के निर्माण के लिए आठ सौ उनतीस करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। तो ये इस योजना से संबंधित जानकारी है, इसको याद रखें। नमामि गंगे परियोजना के अंतर्गत ये आएगा गंगा ग्राम योजना।
क्लियर है। इसके बाद अगली योजना देख रहे हैं समर्थ योजना। समर्थ योजना 20 दिसंबर 2017 को प्रारंभ की गई। वस्त्र मंत्रालय के द्वारा 23 दिसंबर 2018 को समर्थ योजना के दिशा निर्देशों को जारी किया गया था। तो इसके दिशा निर्देश कब जारी किए गए? तीन दिन बाद 23 दिसंबर 2018 को, लगभग एक साल बाद। इसके बाद इसके तहत 10 लाख लोगों को कपड़ा क्षेत्र से संबंधित प्रशिक्षण प्रदान कराना इसका लक्ष्य था, जिससे वे आजीविका के बेहतर विकल्पों को प्राप्त कर सके। तो इसका उद्देश्य क्या था? प्रशिक्षण देना, वस्त्र क्षेत्र से संबंधित प्रशिक्षण प्रदान करना, ये इसका उद्देश्य हो जाएगा। इससे संबंधित अन्य तथ्य देखते हैं। यह योजना 1300 करोड़ रुपए के परिव्यय से वर्ष 2017-18 से वर्ष 2019-20 तक तीन वर्षों के लिए है। ठीक है, तो 2020 तक ये योजना चली। 1300 करोड़ रुपए का परिव्यय इसमें किया गया, वस्त्र क्षेत्र से संबंधित है। समर्थ योजना यानी कि प्रशिक्षण देना था, समर्थ बनाना था, कौशल प्रदान करना था, ये इस योजना का उद्देश्य था, ताकि लोग जो हैं अपनी आजीविका को प्राप्त करने के लिए अच्छे विकल्प ढूंढ सके। तो ये इस योजना का उद्देश्य हो गया। एक बार रिवीजन कर लेते हैं। समर्थ योजना 20 दिसंबर 2017, गंगा ग्राम योजना 23 दिसंबर 2017 और ये नमामि गंगे कार्यक्रम के अंतर्गत चालू हुई। इसके बाद अगली योजना है आयुष्मान भारत राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण योजना, 21 मार्च 2018 को प्रारंभ की गई। संपन्न योजना का संबंध किससे है? दूरसंचार विभाग के जो पेंशनर हैं उनसे, उनके वितरण से संबंधित है। 29 दिसंबर 2018 को प्रारंभ हुई। और अटल भाषांतर योजना, ठीक है, भाषा का प्रशिक्षण देना था विदेशी भाषाओं का, दिसंबर 2018 में प्रारंभ हुई। इनकी भाषाओं पर भी एक बार नज़र जरूर डाल लें, कौन-कौन सी भाषा इसके अंतर्गत आएंगी। अरबी, चीनी आएगी, फ्रांसीसी, जापानी आएगी, रूसी और स्पेनिश आएगी। ठीक है, तो इसके अंतर्गत छह भाषाएं हैं, ये याद रखें। तो यहाँ पर हमने कुछ महत्वपूर्ण योजनाओं को देखा, इसके आगे कुछ और योजनाएं देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.